हेलो एवरीवन, मेरा नाम है आशीष और आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल examintro में। आज हम बात करेंगे Rrb ntpc के बारे में, जिसमें कि उसके CBT 2 के बारे में बात करेंगे। CBT 2 में क्या कंपटीशन लेवल हो सकता है, उसके बाद हम बात करेंगे CBT 2 का रिजल्ट कब तक आएगा और ये जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कितने दिनों में हो जाएगा, इसके बारे में बात करेंगे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और वीडियो है, तो प्लीज़ बने रहिएगा शुरू से लेकर लास्ट तक, जिससे कि आपको हर चीज़ों के बारे में बारीकी से जानकारी मिल सके। अगर इसके बाद भी कोई डाउट रहता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, मैं डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूँगा। सो आइए सबसे पहले देखते हैं CBT 2 के बारे में। तो CBT 2 का जो एग्ज़ाम है वो आपके जो CBT 1 का जो रिज़ल्ट है वो अप्रॉक्सीमेटली सितंबर या अक्टूबर में आपका पब्लिश हो जाएगा। उसके बाद आप समझिए, बताया जा रहा है 4 से 5 महीने का टाइम लगेगा CBT 2 के रिजल्ट एग्ज़ाम में। आपका CBT 2 का एग्ज़ाम अगर हम प्रोबेबिलिटी की बात करें तो वो मार्च के आसपास, होली के बाद स्टार्ट होने के चांसेस हैं आपके CBT 2 के एग्ज़ाम्स। उसके बाद जो बताया जा रहा है कंपटीशन लेवल, देखिए जो भी आपका स्क्रीनिंग था, जो CBT 1 था, वो स्क्रीनिंग था और स्क्रीनिंग में आपको जो भी बच्चे थे जो आउट हुए हैं वो कंपटीशन से, वो बच्चे थे जिनका मतलब लेवल जो था वो उस लेवल का नहीं था जिनका सिलेक्शन के बाद जो CBT 2 के बच्चे होंगे। सो अब जो बच्चे होंगे वो बिल्कुल फिल्टर आउट बच्चे हैं और वो कंपटीशन के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो कंपटीशन बहुत ही टाइट और बहुत ही टफ होने वाला है। तो प्लीज़ आप अपने पढ़ाई को लेके कंसर्न दिखाइए और पढ़िए, क्योंकि कंपटीशन का लेवल बढ़ने वाला है। और अपने करंट अफेयर्स और जीके को और मैथ्स को कंठस्थ रखिए। और साथ ही साथ हम बात करेंगे CBT 2 का अगर एग्ज़ाम अगर मार्च में होता है तो कितने दिन का रिजल्ट आएगा। देखिए अब ऑनलाइन एग्ज़ाम में रिजल्ट को जल्दी कर रहा है रेलवे प्रोसेस और जल्दी रिजल्ट दे रहा है, तो उस कंडीशन में आप 1 से 1.5 महीना का टाइम मान सकते हैं जिसमें कि आपका रिजल्ट आपके पास सामने होगा। और उसका जो आगे का प्रोसेस होगा उसके लिए आपको जो DB होगा, उसमें DB और मेडिकल जो होगा वो आपको लिया जाएगा। तो उस कंडीशन में आपका ये पूरा प्रोसेस है। अगर हम नॉर्मली ही बात करें, अगर हमारा CBT 1 हो गया है तो इसके बाद आपको 1.5 साल आराम से, 1.5 से 2 साल लगने ही वाला है आपका पूरा जो आपका प्रोसेस है उसको कंप्लीट होने में। तो आप इस बात को ध्यान रखिएगा। तो उससे पहले आप उम्मीद मत कीजिए कि आपका जो बच्चे हैं कम हो गए हैं तो इससे आपका जल्दी जल्दी हो जाएगा, तो इससे कुछ नहीं होने जाने का है। आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका उसी टाइम पे होगा और जो रेलवे है उतना ही टाइम लेगी आपके रिजल्ट के लिए भी और आगे का DV के प्रोसेस के लिए भी। तो ये आपका 1 से 1.5 साल का प्रोसेस है पूरा, तो इसलिए आप इसमें ध्यान से और धैर्य बना के रखिए। सो I think आपको सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। कोई डाउट्स है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day. जय हिंद।